हेलो दोस्तों, welcome to Edubin. तो जैसे कि Uttarakhand में rte की नोटिफिकेशन आ चुका है। rte में जो भी बच्चे rte में जो फ्री में एट तक का गवर्नमेंट का रूल है कि एट तक बच्चा अगर rte में निकल गया तो उसको एजुकेशन फ्री मिलती है, उसकी फ़ीस जो है गवर्नमेंट के थ्रू जाती है। तो उसका नोटिफिकेशन आ गया है। तो इसमें क्या है आपका, एक तो निःशुल्क प्रवेश होता है, ठीक है, फ़ीस जो है गवर्नमेंट के हिसाब से मिलती है। और 2024 टू 25, 2024-25 का ऑनलाइन आवेदन करना है आपको। और इसकी साइट देखिए आपकी W W W R T E online U K dot G O V dot in पर जाकर आप आवेदन कर सकते हैं। और ये आपका प्री प्राइमरी कक्षा में प्रवेश हेतु बच्चों की न्यूनतम आयु 21 मार्च 2024 तक कितनी होनी चाहिए, 3 वर्ष हो जानी चाहिए अगर प्री प्राइमरी में आपको करना है तो, ठीक। कक्षा 1 में प्रवेश हेतु बच्चे की न्यूनतम आयु इक्कीस मार्च इकतीस मार्च 2024 को 6 वर्ष पूर्ण हो जानी चाहिए। ठीक है, ये मेन है आपका 6 वर्ष वाला। ठीक है, इस बार इसमें अपने संशोधन किया है कि 6 वर्ष जिसको पूरे हो जाएंगे 31 मार्च 2024 को, तो उसको जो है क्लास फर्स्ट में लेंगे। यानी अगर कोई उससे कम में फर्स्ट में जा रहा है तो वो नहीं लेगा उसको, यानी एक यूकेजी जो है उसको रिपीट करना पड़ेगा। ठीक है, तो एक ये प्रॉब्लम जरा हो गई है, तो ये आप एज का ध्यान रखिएगा। तो rte के अंतर्गत मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों, ये प्राइवेट स्कूलों के लिए होता है। ठीक है, तो प्राइवेट स्कूलों में अगर आप बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं और उसमें अगर आप rte के थ्रू अप्लाई करते हैं और ड्रॉ में आपका नाम आ जाता है तो एट्थ तक, कक्षा एट्थ तक आपका बच्चा फ्री में एजुकेशन लेगा। तो ये गवर्नमेंट के स्कीम है। ठीक है, तो rte, तो पहला क्या है कार्यक्रम, इसका क्या है कि ऑनलाइन पोर्टल पर पूर्व विद्यमान निजी विद्यालयों द्वारा अपडेट एवं नवीन विद्यालयों का रजिस्ट्रेशन। एक तो जो विद्यालय पहले से ही हैं इसमें तो उसका अपडेशन होगा, यानी उनका अपडेट करेंगे अपनी प्रोफाइल को। और जो नए विद्यालय जिन्होंने पहले rte में अपना नहीं लिया है तो वो अपना जो है इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे न्यू। तो इसकी डेट है हमारी 15 मार्च से 2024 से 26 मार्च 2024 तक, क्योंकि जब ये रजिस्ट्रेशन करेंगे ना तब जो है जो आवेदन करेंगे बच्चे अपना आवेदन कर सकते हैं स्कूल के, इसको नहीं तो वहाँ पे पोर्टल में स्कूल दिखाएगा ही नहीं अगर आपने उसको अपडेट नहीं किया है या आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो। ठीक है, उसके बाद फिर आते हैं उप निरीक्षक अधिकारी कार्यालय स्तर से पंजीकृत निजी विद्यालयों की मान्यता वार्ड अथवा ग्राम पंचायत rte के अंतर्गत आरक्षित सीटों की गणना आदि का सत्यापन, यानी उनकी कितनी सीटें हैं उसकी गणना का सत्यापन जो करेगा, जो अधिकारी करेंगे वो है, उसकी डेट है 31 मार्च 2024 तक, यानी 31 मार्च तक ये कंप्लीट कर लेंगे कौन सा स्कूल मान्यता प्राप्त है, इसमें सीटें कितनी होनी चाहिए। और सीटें हैं हमारी होती हैं 25%। जैसे कोई क्लास आपकी फर्स्ट क्लास में आपके जितने बच्चे आ रहे हैं ना, तो उसकी 25% सीटें आप rte में दे सकते हो। तो ये गवर्नमेंट का रूल है। ठीक, फिर है छात्रों हेतु आवेदन पोर्टल पर आवेदन, ठीक है, यह है आपका छात्रों हेतु, यानी जो छात्र हैं तो फर्स्ट क्लास में जाएंगे उनके डेट क्या है, उनके लिए जो पोर्टल खुलेगा एक मार्च अप्रैल से 2024 से इक्कीस अप्रैल 2024 तक खुला रहेगा। उसके बाद क्या है, ड्रॉ होता है और ड्रॉ में देखते हैं अगर बच्चे कम आते हैं तो फिर जो है दोबारा पोर्टल खुल जाता है। तो ऐसा पिछली बार भी दो तीन बार हुआ था, तो दो तीन बार हो ही जाता है कि अगर सीटें पूरी कवर नहीं होती हैं तो। फिर है उप निरीक्षक अधिकारी कार्यालय स्तर पर आवेदन पत्र एवं संबंधित अभिलेखों को जमा कराने की अंतिम तिथि। तो जो हमारे जो भी documents होंगे ना, जाति प्रमाण पत्र, देखो इसमें क्या क्या चाहिए, इसमें एक तो जाति का चाहिए, ठीक है, एक तो जाति का चाहिए अगर आप एस सी एस टी में आते हैं तो, ठीक है, S C S T O B C में आते हैं तो। और दूसरा इनकम चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट भी होना चाहिए आपके पास, ठीक है, क्योंकि ये कम इनकम वालों के लिए ही है। दूसरा जन्म प्रमाण पत्र होना चाहिए बच्चे का ना, तो ये सर्टिफिकेट लेके आप पहले तो ऑनलाइन करोगे, फिर इसको कार्यालय में जमा करोगे। इसकी डेट है हमारी तेईस अप्रैल 2024 तक। फिर उप निरीक्षक अधिकारी कार्यालय स्तर पर छात्रों के पत्रों की जांच एवं लॉटरी हेतु पोर्टल पर बच्चों की अर्हता की पुष्टि का अंतिम तिथि, जिसकी डेट होगी 28 अप्रैल 2024 तक, ठीक है। फिर विद्यालय प्रवेश हेतु लॉटरी प्रक्रिया, फिर ड्रॉ होता है हमारा, जब सब प्रक्रिया हो जाती है तो ड्रॉ किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे आवेदन आते हैं उसमें से सबको लेना पॉसिबल नहीं है, तो उसमें ड्रॉ लिया जाता है, वो भी कंप्यूटर द्वारा होता है, तो उसमें जो हो जाता है उसका चयन उस स्कूल में हो जाता है। तो इसका डेट है हमारी तीस अप्रैल 2024 तक हो जाता है। तो लॉटरी परिणाम उप शिक्षा अधिकारी कार्यालय में चस्पा पोर्टल पर लॉटरी परिणाम उपलब्ध कराने की तिथि, तो ये हो जाएगा इसका दो मई 2024 तक। निजी विद्यालय प्रवेश प्रक्रिया, उसके बाद जो है हमारे जो Private School हैं वहाँ प्रवेश प्रक्रिया प्रवेश प्रक्रिया आरंभ हो जाएगी। उसकी डेट है हमारी तीन मई 2024 से पंद्रह मई 2024 तक, ठीक हो गया। निजी विद्यालयों द्वारा पोर्टल पर प्रवेशित बच्चों की सूची अपलोड करना, जब वो Admission हो जाएगा वहाँ पे तो वो प्राइवेट स्कूलों को उसमें डालना पड़ेगा पोर्टल में कि हमारे वहाँ कौन कौन से बच्चे, कितने बच्चे आए हैं। तो उसकी भी डेट देखिए सोलह मई और उन्नीस मई के बीच में हो जानी चाहिए आपकी एंट्री पोर्टल में, ठीक है। फिर नीचे चलते हैं, तो यह पात्रता, आवेदन पत्र, आवश्यक प्रमाण पत्र क्या क्या चाहिए। एक तो जन्म प्रमाण पत्र मैंने कहा था, एक आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और निवास, यानी ये भी मेन है। ये जाति और जो निवास का है ना, ये निवास प्रमाण पत्र, स्थायी निवास, ये मेन है। और आय बहुत बहुत जरूरी। देखो ये वाला जाति वाला तो आपको एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए चाहिए, बाकी ये आय वाला और ये निवास प्रमाण पत्र ये आपको जरूरी है हर किसी के लिए, ठीक है। अब दो वर्ग आते हैं इसमें, एक तो आता है अप वंचित वर्ग और दूसरा है कमजोर वर्ग। तो अपवंचित वर्ग में आते हैं आपके S C, S T, O B C सारे आते हैं। दूसरा वर्ग वो है जो कमजोर वर्ग, यानी जो एस सी, एस टी नहीं है, कमजोर वर्ग है, जिसकी सालाना आय पचपन हज़ार से कम है, तो इसके लिए इसको अपने इनकम सर्टिफिकेट देना पड़ेगा ना। तो ये अपने डॉक्यूमेंट आप रेडी कर लीजिए और कोशिश कीजिए कि जो इनकम सर्टिफिकेट बनाओ आप, वो आप एक अप्रैल के बाद बनाओ, इनकम हो जाती, क्योंकि उसके बाद जो है हो सकता है वो उसके पहले वाला ना माने। आज की वीडियो में हमने rte के बताया कि rte के नोटिफिकेशन आ चुका है। नेक्स्ट वीडियो जो बनाएंगे हम, उसमें हम बताएंगे कि rte का, rte की वेबसाइट में हम कैसे अपने स्कूल का, विद्यालय का पंजीकरण करें या फिर कैसे उसका अपडेशन करें। तो तब तक के लिए good bye, have a nice day.